नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आज मैं फिर हाजिर हूँ हमारे channel mother daughter cooking show में। आज मैं बनाने वाली हूँ Kacche aam ki launji, जो हम नानी दादी के समय से खाते आ रहे हैं, जो बहुत ही अच्छी लगती है। ये चलते हैं मेरे किचन में।
तो ये है Kacche aam ki launji, जितनी देखने में अच्छी लग रही है, खाने में भी उतनी ही टेस्टी है। आप इसे चावल के संग भी खा सकते हैं, पूरी या पराठे के साथ भी खा सकते हैं, या घी लगी हुई रोटी के साथ भी आप इसे खा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने 500 ग्राम केरी ले ली है। अब इसे अच्छे से धोकर हम इसके छिलके अलग कर लेंगे और इसको काट लेंगे। इसकी गुठली या बीज इसे अलग कर देंगे। अब यहाँ मैंने सभी छिलके अलग कर लिए हैं। अब यहाँ मैं इसे काट रही हूँ। मैं इसके छोटे-छोटे पीस कर रही हूँ, आप जैसे चाहें इसे काट सकते हैं। ये रेसिपी ऐसी है जो आप इसे 15 दिन तक भी चला सकते हैं। ये अचार की तरह होती है, जितनी पुरानी होगी उतनी ही ये टेस्टी होगी। इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये रेसिपी ऐसी है, बच्चों को, बड़ों को, सभी को बहुत पसंद आती है। तो यहाँ मैंने पानी ले लिया है एक कढ़ाई में। अब इस पानी में मैंने इसमें बॉईल करने को इसको रख दिया है। अब इसे बॉईल होने में 10 मिनट लगते हैं। अब ये बॉईल हो चुकी है। अब यहाँ मैं एक भगोनी ले लूँगी, इसमें भी पानी रख दूँगी थोड़ा सा। और ये मैंने इसमें 400 ग्राम गुड़ ले लिया है। तो यहाँ गुड़ पकने के लिए मैंने इसको रख दिया है। अब ये गुड़ पक रहा है, तब तक हम इस केरी का पानी अलग कर देंगे और एक बर्तन में इसको अलग निकाल लेंगे। अब इस पानी से आप तांबे या पीतल के लोहे के बर्तन साफ़ कर सकते हैं। अब ये गुड़ भी हमारा बॉईल हो चुका है, इसे हम उतार लेंगे। अब एक कढ़ाई रख दी है। अब इस कढ़ाई में मैंने बड़ा चम्मच ऑयल ले लिया है। अब ऑयल गर्म होगा तब तक हम मसाले तैयार करेंगे। तो यहाँ मैंने अदरक ले ली है 2 इंच की, अब इसे कूट लिया है। अब यहाँ मैं राई, सौंफ और कलौंजी और खड़ा धनिया दरदरा किया हुआ मैंने डाल दिया है। 4 से 5 लाल मिर्च ऐड कर दी है। अब कूटी हुई अदरक ऐड कर दूँगी और इसे पका लूँगी। अब इसमें मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है, 1 चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाल दिया है, 1 चम्मच मैंने लाल मिर्च डाल दी है। अब इसे अच्छे से भून कर अब इसमें मैं केरी ऐड कर दूँगी। अभी 1 से 2 मिनट में पक चुका है। अभी हमें इसमें केरी ऐड कर दूँगी। अभी केरी को मिक्स करके अब इसमें मैं जो हमने गुड़ पकाया था वो इसमें छान कर इसमें डाल दूँगी, ताकि इसमें कोई कचरा हो तो अलग हो जाए। अब इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। 1 से 2 उबाल आने के बाद में हम इसे उतार लेंगे। अब यहाँ मैंने नमक ऐड कर दिया है। अब इसमें बॉईल भी आ चुका है। अब इसकी हम सर्विंग कर लेंगे। अभी देखिए कितनी अच्छी लग रही है हमारी लौंजी। अब इसे आप चावल के साथ खाइए या पराठे के साथ खाइए। ये कच्ची केरी गर्मियों के सीज़न में ही आती है, तो ये हमारी summer recipe तैयार है। तो ये रेसिपी पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। Thank you, bye bye.